हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. तो जी कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि सभी लोग खैरियत से होंगे। तो जी आज है हमारी क्लास सिक्स और आज की वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं sleeves की ड्राफ्टिंग करना बहुत ही ज़्यादा जो है ईजी तरीके से। तो जी क्लास शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को बताना चाहती हूँ कि मेरा एक और चैनल भी है जिसका नाम है neha fashionholic tutorial। तो गाइस जिस तरह से आप लोग मुझे इस वाले चैनल पर प्यार देते हैं, मेरे दूसरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। उसका लिंक जो होगा वो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। तो जी चलिए फिर हम लोग आज की क्लास जो है वो शुरू करते हैं। तो जी आज हम सीखेंगे sleeves यानी कि बाजू, बाजू की कटिंग और ड्राफ्टिंग दोनों ही मैं आज जो है आप लोगों को करके दिखाऊंगी। तो किसी भी चीज़ को कट करने के लिए सबसे पहले हमें मेजरमेंट यानी कि नाप की ज़रूरत होती है। तो यहाँ पर मैंने ऑलरेडी लिख दिया है ताकि लिखने में हमारा टाइम वेस्ट ना हो। तो जी जो हमारे sleeves की लंबाई है, लेंथ, वो है हमारी 17 इंच और आर्म होल है हमारा 8.5 इंच। और आगे अभी मैं आपको आर्म होल हमने किस तरह से मेजर करना होता है, किस तरह से नापना होता है, वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगी। और जो हमारा बॉटम है sleeves का, यानी कि ये, ये जो नीचे वाला हिस्सा होता है इसे हम बॉटम कहते हैं, ये है हमारा 11 इंच। तो अब इसी नाप के अकॉर्डिंग जो है मैं आपको sleeves की ड्राफ्टिंग करना सिखाऊंगी। तो ड्राफ्टिंग करने के लिए सबसे पहले हमने क्या करना है, इस तरह से जो है मैं एक यहाँ पर बॉक्स ड्रॉ कर लेती हूँ। ये देखिए इस तरह से। और ये वाला साइड जो है हमारा, ये है हमारा फोल्ड साइड। लिख भी देती हूँ मैं यहाँ पर ताकि आपको कोई भी कंफ्यूजन ना हो। और ये है हमारा ओपन साइड, ठीक है जी। अब एक बार जो है मैं आपको फैब्रिक पर भी समझा देती हूँ ताकि आपको कोई भी कंफ्यूजन ना हो आगे। जैसे मान लीजिए ये हमारा एक फैब्रिक है, इससे हमने sleeves कट करनी है, तो हम हमेशा इस तरह से, हमेशा हम लोग इस तरह से ऐसे डबल फोल्ड करते हैं और फिर हम यहाँ पर मार्किंग करते हैं। तो ये होता है हमारा फोल्ड साइड और ये है हमारा ओपन साइड। तो इसी तरह से आपने जो है इसको समझना है। ये है हमारा फोल्ड साइड और ये है हमारा ओपन साइड। अब हम बाकी की ड्राफ्टिंग जो है शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जो है हम लंबाई का निशान लगाएंगे। तो जो हमारी लेंथ है यानी कि लंबाई हमारे sleeves की, वो है 17 इंच। तो यहाँ पर इंची टेप रखकर ऊपर हमने नीचे अपनी लेंथ का निशान लगाना है। तो मान लीजिए हमारा 17 इंच यहाँ तक आया है, तो हम लिख देंगे sleeves की हमारी जो लेंथ है वो है 17 इंच। तो इधर से भी हम 17 इंच पर निशान लगाएंगे और यहाँ से भी हम 17 इंच पर ऐसे निशान लगाएंगे और इन दोनों निशानों को ही इस तरह से ऐसे मिला देंगे। दोनों साइड से निशान, निशान लगाने से क्या होता है, आपका निशान कभी भी टेढ़ा नहीं होता है। तो जी ये हमारी जो है लेंथ का निशान लग गया है। अब हमने क्या करना है, जिस साइड से हमारी sleeves ओपन होती है ना, ओपन साइड के ऊपर से हमारी sleeves हमेशा हमेशा 3 इंच डाउन रहती है। तो देखिए हम 3 इंच पर इस तरह से ऐसे निशान लगा लेंगे। हमेशा आपने जो है 3 इंच डाउन रखनी है। और जो ये हमारा ऊपर वाला हिस्सा होता है इसको हम इससे ऐसे तिरछा मिला देते हैं, ये देखिए इस तरह से।
ठीक है जी। अब हमने क्या करना है, जो हमारी ये वाली लाइन होती है ये ही हमारी आर्मोल की लाइन होती है, यहीं पर हम आर्मोल का निशान लगाते हैं। तो हमारा आर्मोल है 8.5 इंच, तो मान लीजिए हमारा आर्मोल यहाँ पर आया है 8.5 इंच। ठीक है जी, ये हमारे आर्मोल का निशान हो गया। और अब हम बॉटम का निशान लगाएंगे। तो जो हमारा बॉटम है स्लीव्स का वो है 11 इंच, तो हम इसका हमेशा हाफ करते हैं, या तो आप इसे 2 से डिवाइड कर लीजिए या इसका हाफ कर लीजिए, तो बात वही बराबर ही है। तो आएगा हमारा 5.5 इंच, 11 का आधा हमारा 5.5 होगा। ठीक है जी, तो हमने जो हमारा बॉटम है वो 5.5 लेना है। तो मान लीजिए हमारा जो 5.5 है वो यहाँ तक आया है 5.5 इंच। अब हमने क्या करना है, बॉटम वाली लाइन को हमने आर्मोल वाली लाइन से इस तरह से ऐसे मिला देना है। ठीक है जी, हमने इसको मिला दिया। अब बारी आती है हमारे जो आर्मोल की गोलाई होती है उसको देने की। तो उसके लिए हमने क्या करना होता है, जो ये हमारा आर्मोल होता है ना, इसका हमने मिड पॉइंट निकालना होता है, यानी कि इसका सेंटर करना होता है। तो मान लीजिए इसका सेंटर ये है, 8.5 का सेंटर हमने निकालना है, तो मान लीजिए इसका सेंटर ये है और इसके ऊपर हमने इस तरह से ऐसे हाफ इंच पर निशान लगाना होता है, 0.5 इंच पर। और अब इस निशान के अकॉर्डिंग ही ना हम यहाँ पर ऐसे इस तरह से ऐसे शेप देते हैं आर्मोल की, ये देखिए इस तरह से इस निशान तक। ठीक है जी, और अब मैं इसको ऐसे मिला देती हूँ ताकि आप लोगों को अच्छे से दिखे। ये देखिए हमने यहाँ पर इसको जो है शेप दे दी है। तो जी ऑलमोस्ट जो है हमारे आ, सारे ही निशान लग गए हैं। अब हमने सिर्फ मार्जिन का निशान लगाना है। तो हम यहाँ से ये 1.5 यानी कि 1.5 इंच में यहाँ पर मार्जिन रखनी है। तो मान लीजिए यहाँ तक आया है हमारा और यहाँ तक आया है। अब मार्जिन वाले निशान को हमने मार्जिन वाले निशान से मिला देना है। ये हमने सिलाई के लिए मार्जिन रखा है। और नीचे से जो हम बॉटम फोल्डिंग के लिए रखेंगे वो हम यहाँ से 2 इंच रख लेते हैं। मान लीजिए 2 इंच हमारा यहाँ तक आ रहा है, ये इस तरह से। ये मान लीजिए हमने ये 2 इंच रखा है मार्जिन के लिए। ठीक है जी, क्योंकि हाफ इंच जो है हमारा ऊपर सिलाई में चला जाएगा, कंधी के जो हमारा आर्मोल की सिलाई होगी उसमें, और 1.5 इंच हमारा नीचे से इस तरह से ऐसे फोल्ड हो जाएगा। तो जी ये तो हो गई हमारी स्लीव्स की पूरी ड्राफ्टिंग। अब बारी आती है जो हमारा आर्मोल होता है वो फ्रंट साइड से हल्का सा गहरा होता है। जो हमारे फ्रंट साइड का आर्मोल होता है हमारी स्लीव्स का, वो हल्का सा गहरा होता है। तो अब मैं उसका निशान भी यहीं पर आपको लगा के दिखाऊंगी, आप लोगों ने ध्यान से देखना है। तो हम लोग क्या करते हैं, जो हमारा ये मिड पॉइंट होता है ना और जो हमारी खुली वाली साइड होती है, मिड पॉइंट से और यहाँ तक हमारे इस वाले निशान तक हमने इसका भी आधा करना होता है। तो मान लीजिए इसका मिड पॉइंट यहाँ पे आया है और अब इसको हमने नीचे की तरफ बढ़ाना होता है, तो आपने हल्का सा यहाँ पर निशान लगाना है, हाफ इंच से कम ही आपने निशान लगाना है। ठीक है जी, इस तरह से। और अब आपने क्या करना है, अब आप यहाँ से इस वाले निशान के अकॉर्डिंग ऐसे गोलाई दे देंगे। ये देखिए इस तरह से, इस तरह से आपने पहले यहाँ पर शेप देनी है और फिर इसको मिलाना है। और अब यहाँ से इसको हम यहीं से लाएंगे और जो हमारा बीच वाला निशान था यहाँ तक इसको इससे ऐसे हमने मिला देना है। ये देखिए इस तरह से। अब मैं इसको मिलाती हूँ ताकि आप लोगों को बिल्कुल अच्छे से दिख जाए। ये देखिए इस तरह से। तो ये जो है हमारा, जो हमारा फ्रंट साइड जो हल्का सा गहरा होता है, ये उसकी गहराई आ जाएगी। जब हम स्लीव्स की कट करेंगे, कटिंग करेंगे तो हमने पहले पूरी यहाँ से ऐसे कट करनी, कटिंग करनी होगी, फिर हमने जो हमारा फ्रंट साइड का कपड़ा होगा उसको उठाकर और फिर हम उसकी ये वाली कटिंग कर देंगे, तो हमारे फ्रंट साइड की कटिंग हो जाएगी। तो जी सारे निशान जो है हमारे लग गए हैं। I hope कि आप लोगों को इतना समझ आया होगा। अब इसी की जो है मैं आप लोगों को कटिंग करके दिखाती हूँ, फिर आप लोगों को और अच्छे से क्लियर हो जाएगा।
तो जी सबसे पहले जो है मैं आप लोगों को आर्मोल ही नापना सिखा देती हूँ कि हमने किस तरह से आर्मोल नापना होता है। तो आप लोग देख सकते हैं ये हमारे सूट का फ्रंट साइड है, तो उसको हमने ऐसे डबल फोल्ड कर कर इस तरह से ऐसे बिछा लेना है। और अब हम इंची टेप लेंगे और उसको हमने यहाँ ऊपर से हमने इस तरह से ऐसे घुमाते हुए अपने इंची टेप को ऐसे नापना है। ये देखिए इस तरह से। तो अब जो हमारी फिटिंग वाली लाइन है देखिए ये है, तो यहाँ तक जो है मेरा आर्मोल आ रहा है साढ़े आठ इंच, आप लोग देख सकते हैं। और पूरा जो हमारी डेढ़ इंच ये मार्जिन है इसको मिलाकर आ रहा है दस इंच। तो यानी कि हमारा जो आर्मोल है वो है हमारा साढ़े आठ इंच। अब जो है हम अपने स्लीव्स की कटिंग करते हैं। तो जी ये है हमारे स्लीव्स का कपड़ा, जिसको हमने सबसे पहले इस तरह से ऐसे डबल फोल्ड कर लेंगे। ये देखिए हमने सबसे पहले अपने कपड़े को इस तरह से ऐसे डबल फोल्ड करना है और अब इसी कपड़े को जो है मैं इस तरह से ऐसे फोर्थ फोल्ड कर लूँगी, क्योंकि हम दोनों स्लीव्स एक साथ कट कर रहे हैं। और उल्टा साइड आपने हमेशा अपने कपड़े का ऊपर रखना है। अब देखिए, और ये बंद वाला साइड अपनी तरफ और खुली वाला साइड हमने इस साइड रखा है। ठीक है जी। अब जो है हम अपनी स्लीव्स की लेंथ का निशान लगाएंगे। तो जो हमारी स्लीव्स की लंबाई है वो है सत्रह इंच, बट मैं यहाँ पर साढ़े सत्रह इंच ले रही हूँ, क्योंकि हाफ इंच जो है हमारा ऊपर जो हमारे आर्मोल की सिलाई होगी उसमें जाएगा। तो ये देखिए साढ़े सत्रह पर मैंने दोनों तरफ इस तरह से ऐसे निशान लगा दिए हैं और अब इन दोनों निशानों को मैं इस तरह से ऐसे मिला दूंगी। तो जी ये जो है हमारी लंबाई का निशान है। अब जिस साइड से हमारी स्लीव्स खुली होती है उस साइड से हम हमेशा जो है थ्री इंच डाउन रखते हैं। तो देखिए तीन इंच पर मैंने निशान लगाया और अब इसको इस तरह से ऐसे तिरछा हम मिला देंगे। और अब जो हमारी ये वाली लाइन होती है यही हमारा जो है आर्मोल का जो है निशान लगाते हैं हम इसी वाली लाइन पे। तो देखिए साढ़े आठ था हमारा आर्मोल, तो हम साढ़े आठ पर निशान लगा देंगे और डेढ़ इंच मैंने मार्जिन के लिए ऐड कर दिया है। अब जो हमारा नीचे से बॉटम फोल्ड होगा मैं उसका निशान लगाऊंगी। तो बॉटम फोल्डिंग के लिए यहाँ पर जो है मैं डेढ़ इंच पर ऐसे निशान लगाऊंगी।
और अब इन दोनों निशानों को भी मैं आपस में ऐसे मिला दूंगी। तो जी ये वाला जो हमारा निशान है ये जिस जो हमारा बॉटम फोल्ड होगा उसका है। अब जो हमारा नीचे का बॉटम होगा sleeves का, हम उसका निशान लगाएंगे। तो जो हमारी sleeves का बॉटम था वो था इलेवन इंच, तो हमने उसका हाफ किया था तो आया था साढ़े पाँच इंच। तो देखिए साढ़े पाँच पर निशान लगाया और फिर डेढ़ इंच मार्जिन का। अब हम फिटिंग वाले निशान को फिटिंग वाले निशान से मिला देंगे और मार्जिन वाले निशान को मार्जिन वाले निशान से। और अब हम अपने आर्मोल को नापेंगे। तो जो हमारा आर्मोल था वो था साढ़े आठ इंच, तो हमने इसका मिड पॉइंट करना है। तो देखिए साढ़े आठ का मैं इस तरह से ऐसे आधा कर लूँगी तो हमारा फोर पॉइंट टू समथिंग आएगा। तो देखिए इस तरह से हमने यहाँ पर ऐसे निशान लगा देना है, ये हमारा मिड पॉइंट हो गया। अब ऊपर की साइड हमने हाफ इंच पर इस तरह से ऐसे निशान लगाना है और अब इस निशान के अकॉर्डिंग मैं इस तरह से ऐसे आर्मोल की गोलाई दे दूंगी, ये देखिए इस तरह से। अब जो ये वाला आप देख रहे हैं, ये मिड पॉइंट से इधर जिस साइड हमारी sleeves खुली रहती है उस साइड हमने नापना है। तो ये हमारा जो था फोर पॉइंट टू था समथिंग, तो ये फोर पॉइंट वन पर हमने इस तरह से ऐसे इसका मिड पॉइंट करना है और नीचे की साइड हमने हाफ इंच से कम पर इस तरह से ऐसे निशान लगाना है। हाफ इंच से हल्का सा कम ही लेना है, हमने ज़्यादा नहीं लेना है। और अब इस निशान के अकॉर्डिंग हम नीचे की साइड से ऐसे गोलाई दे देंगे। और ये वाला निशान हमारा वो निशान है जब हम फ्रंट साइड का जो हमारा आर्मोल होता है वो हल्का सा गहरा होता है, उसी का हम ये वाला निशान लगा रहे हैं। और अब इस वाले निशान को हमने ऊपर वाली गोलाई से इस तरह से ऐसे जोड़ देना है। ये देखिए बिल्कुल अच्छे से हमने इस तरह से ऐसे इसकी शेप बना देनी है। और जी अब हमारे जो है सारे निशान लग गए हैं, अब हम इसकी कटिंग कर देंगे। तो सिंपली जैसे जैसे हमने निशान लगाए हैं वैसे वैसे हम कटिंग कर देंगे, क्योंकि मैंने मार्जिन इसमें ऑलरेडी ऐड कर दिया है। और ऊपर की साइड पहले हमने जो पहले आर्मोल का निशान लगाया था उसकी कटिंग करेंगे, गहराई वाली जो कटिंग है वो हम बाद में करेंगे। तो जी देखिए हमारी sleeves की कटिंग हो गई है। अब हमने क्या करना है, अब हम अपनी sleeves को इस तरह से मोड़ेंगे यहाँ से और यहाँ पर एक कट लगा देंगे और इस वाले निशान पर भी हम ऐसे कट लगा देंगे ताकि सिलते वक्त कोई प्रॉब्लम ना हो। अब हमने अपनी sleeves को इस तरह से ऐसे खोल लेना है। ये देखिए इस तरह से हम इसको खोल लेंगे। और जो हमारे फ्रंट साइड के आर्मोल हल्का सा गहरा होता है उसका जो हमने निशान लगाया था उसी शेप के अकॉर्डिंग हम इस तरह से इस कपड़े को ऐसे कट कर कर निकाल देंगे। तो जी हमारी जो sleeves है वो कट कर बिल्कुल तैयार है, आप लोग देख सकते हैं। और अब यहाँ पर जो है इसके सेंटर में भी मैं एक कट लगा दूंगी ताकि हमें इसका सेंटर मिल सके। तो जी यही था मेरा आज का वीडियो, उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को पसंद आया होगा। अब सूट नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों को सूट की सिलाई करना बताऊंगी विथ sleeves, ठीक है जी।
तो जी यही थी हमारी आज की क्लास जिसमें हमने sleeves की ड्राफ्टिंग करना सीखा है। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को समझ आया होगा, समझ आया हो और हेल्पफुल रहा हो वीडियो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और शेयर करिएगा अपने दोस्तों के साथ। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।